अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें उससे मेरी वीडियो के सारे नौटिफिकेशन सबसे पहले हैं है कि हैं अज में आप लोगों के साथ हेलदी सेलड की रेस्पी शेयर कर रही हूं कि यह बहुत हैं आप इसे ब्रेक फास्ट में ले सकते हैं लंच डिनर में ले सकते हैं, जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, उनके लिए तो बेस्ट आप्शन है, आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा, बहुत ही असान है, बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, तो प्राइट शुरू करते हैं, आज की सैलड की रेसिपी, देखें सैलड बनाने के लिए मैंने यहाँ पे खीरा लिया है, गाजर ली है, पत्ता गोबिली है, टमाटर लिया है, शिम्ला मिर्च ली है, प्याज लिया है, और नेम्बू का रस लिया है, दो चम्मच, हरा धनिया लिया है, और दो हो, यहाँ पर मैंने हरी मिर्ष लिया है, जिसको बारी काट लिया है, देखी मैंने यहाँ पे एक बोल लिया है, सबसे पहले हम इसमें प्यास डाल देंगे, शिमला मिष्ट डाल देंगे, कटा हुआ टमाटर डाल देंगे खीड़ा डाल देंगे यहां पे देखिए कटी हुई पत्ता गो भी डाल देंगे और यहां गाजर डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे धरा धनिया डाल देंगे नीम्बू का रस डाल देंगे दो पिंच यहाँ पे चाट मसाला डाल देंगे, आधर चमच नमक डाल देंगे, देखिए पिंच ओफ यहाँ पे मैं काली विच डाल दूँगी, देखिए यहाँ पे मैं एक चमच टमाटो सॉस ले रही हूँ, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, देखिए अब इसको मैं मिक्स करूँगी, देखिए मैंने सैलड को अच्छे से मिक्स कर दिया है, इसको उम गार्निशिंग दे देंगे, अनार के कुछ यहाँ पे मैंने दाने लिए हैं, देखिए फ्रेंड्स हमारा बहुत ही हैल्दी वेट लॉस सैलड बन के तैयार हो चुका है, आप इसे जरूर ट्राइब कीजिएगा, आप इसे ब्रेक फास्ट में ले सकते हैं, जो वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए यह बेस्ट आप्शन है, आप इसे जरूर ट्राइब कीजिएगा, लंच डिनर में भी आप ले सकते हैं, अगर आपको हमारी सैलड की रेस्पी अच्छी लगी तो हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा, तो मिलते हैं अगली नई रेस्पी के साथ, ओके, टेक केर,